राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए उम्मीदवार ramnath kovind ने जीत दर्ज कर ली है। इस जीत के साथ तय हो गया है कि ramnath kovind देश के चौदहवें महामहिम के रूप में पदाधिकार ग्रहण करेंगे। एक बेहद साधारण दलित परिवार में जन्मे कोविंद अब देश की सर्वोच्च इमारत रायसीना हिल्स में रहेंगे। यूपी में कानपुर देहात के परोग गांव में ramnath kovind का जन्म 1945 में हुआ था। कोविंद ने जिस गांव में आंखें खोली वहां ठाकुर और ब्राह्मण बहुसंख्यक थे। कोविंद के परिवार समेत महज चार परिवार दलित इस पूरे गांव में थे। ramnath kovind के पिता मेकूलाल एक व्यापारी थे, वो परचून की दुकान चलाते थे। हालांकि परोग गांव में सिर्फ चार दलित परिवार थे, मगर कोविंद के पिता गांव के चौधरी कहलाते थे। परचून की दुकान चलाने के अलावा कोविंद के पिता एक कपड़ा दुकान के मालिक भी थे। इसके अलावा वो एक वैद्य भी थे। कोविंद के परिवार पिता के अलावा मां कलावती थी। इनके अलावा कोविंद के चार भाई और तीन बहनें हैं। योग के शौकीन ramnath kovind की पत्नी सविता कोविंद रिटायर कर सरकारी कर्मचारी है। कोविंद के बेटे नाम कोविंद के बेटे का नाम प्रशांत है और बेटी का नाम स्वाति। कोविंद के परिवार में बाकी लोग सामान्य जीवन बिताते हैं। कोविंद के भाई मध्य प्रदेश में अकाउंट अफसर के पद पर रिटायर हुए हैं। एक और भाई सरकारी स्कूल में टीचर है, बाकी अपना कारोबार करते हैं। रामनाथ का परिवार बेहद सामान्य जीवन गुजारता था। खुद ramnath kovind ने भी अपने राजनीतिक जीवन में बेहद साधारण अंदाज में जीवन व्यतीत किया है। उन्नीस सौ तिरानवे में परोग गांव से वे कानपुर शहर में रहने आए और यहां के वह कल्याणपुर इलाके के न्यू आजाद नगर में एक प्रोफेसर के घर किराए पर रहे। रामनाथ यहां पर तीस रुपया किराया देते थे, लेकिन करीब बारह साल तक कोविंद का परिवार यहां पर रहा और दो हज़ार पाँच में इसी इलाके में दयानंद विहार में अपना मकान बनवा लिया। फिलहाल एक परचून की दुकान चलाने वाले का बेटा आज देश के सर्वोच्च संवैधानिक पद पर आसीन हो रहा है। ramnath kovind का पूरा परिवार जश्न में डूबा है। अब ramnath kovind पच्चीस जुलाई को राष्ट्रपति।